हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। तो कैसी चल रही है अपनी reasoning की जर्नी? बहुत ही बिंदास और यात्रा अपनी चलती ही चल रही है, जाए अभी पता नहीं चल रहा है कहाँ पे एंड होगी, क्योंकि जब तक आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं हो जाएगा एंड होने का चांस ही नहीं होता। हाँ, कोई पॉइंट ही नहीं है एंड करने का। चलिए, तो Cuboid स्टार्ट किया था प्रीवियस ईयर क्लास में, हाँ, घनाभ, जिसमें हमने विथ प्रूफ के साथ क्यूब के ही फार्मूले से Cuboid के फार्मूले जनरेट किए थे बिना कुछ कठिनाई के। दोबारा से हमने हमको लर्न नहीं करना पड़ा, क्यूब के फार्मूले से ही Cuboid के फार्मूले हमने याद किए थे। चलिए, अब याद करना नहीं पड़ा था आपको, बस ट्रिक के माध्यम से कन्वर्ट करना था। जहां आपका क्यूब में सिंगल एन होता था, Cuboid में आपके अलग अलग फॉर्मेट में तीन एन की वैल्यू निकलती थी, तो एन वन, एन टू और N three. Previous year class में उसमें क्वेश्चन भी किए थे ढेर सारे। अब इसके बाद चलते हैं इस जर्नी को और आगे लेके और आगे करते हैं इसको स्ट्रॉन्ग। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को हाँ शेयरिंग लिस्ट में ऐड करिए। चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे और आगे चलो। तो देखिए मेरे भाई, क्यूब स्टार्ट किया था Cuboid, हाँ घनाभ, जिसमें बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझा था। ये सब बेसिक था आपको। क्यूब के फार्मूले से हमने Cuboid के फार्मूले जनरेट करा दिए। और देखिए क्यूब के कुछ मल्टी कलर क्वेश्चन किए थे, वो हमने क्या इन्हीं फार्मूले से किए थे ना। चलिए अब क्यूब के फार्मूले से Cuboid के फार्मूले जनरेट करा दिए। हाँ, इसके बाद ये क्वेश्चन भी किया था, बहुत ही बेहतरीन, ये भी हो गया था, ये भी हो गया था और ये भी। हाँ, अब आपका शुरू होता है Cuboid का टाइप सेकंड। बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन इसमें होंगे, बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन। देखते हैं स्पेशल क्या है इसमें। इसमें आपको और एक नई चीज पढ़नी पड़ेगी। हाँ, चलते हैं, टाइप सेकंड शुरू होता है। बहुत ही प्यारे तरीके से स्माइल करिए आप, यूं देखो स्माइल ऐसे बनाते हैं, हाँ ऐसे, इसमें ऐसे स्माइल करिए और चलते हैं लेके इसको आगे। करेक्ट, चलो। हाँ, यहाँ देखिए फोर नंबर क्वेश्चन इसमें टाइप सेकंड में बहुत ही प्यारा, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बिंदास, अपने आप में एक नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन बनता है। देखिए आपको दिया गया है मेरे भाई एक three into twelve into fifteen centimetre के रंगे हुए घनाभ को तीन सेंटीमीटर हाँ के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब निम्नलिखित में से प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कुछ आपको कंडीशन दी गई है जो कि आपके नेक्स्ट पेज में है ये, तो उससे पहले आपको तो एन की वैल्यू फाइंड करनी है। क्या दिया गया, one three into twelve into fifteen centimetre coloured cuboid is cut into smaller cubes of three centimetre.
Then answer the following questions. हाँ चलिए सबसे पहले तो इसको सॉल्व करते हैं और बेसिक से बताते हैं आपको। बहुत ही धैर्यपूर्वक समझिएगा आप, पेशेंस बनाए रखिए। चलो आपको क्या दिया गया है इसमें, सबसे पहले तो आपको जहाँ क्यूब में केवल सिंगल एन होता था, अब आप पढ़ रहे हैं Cuboid. Cuboid में आपके अलग अलग फॉर्मेट में तीन एन की वैल्यू निकलती थी, ठीक है। तो देखिए यहाँ से, यहाँ से आपको क्या तीन एन की वैल्यू निकलती थी, हाँ तो कौन से था, एन वन, एन टू और N three, N one, N two और एन थ्री। चलिए एन वन, एन टू और एन थ्री, तो लिखते हैं वैल्यू पहले लिखिए आप। तो देखिए एन वन, हाँ क्या दिया गया आपको, three, three into twelve into fifteen centimetre के बिगर Cuboid को हाँ तीन तीन सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा गया। चलिए तो यहाँ से एन वन की वैल्यू क्या निकलेगी मेरे भाई, यहाँ से आपकी एन वन की वैल्यू आ जाएगी कितनी, वन। एन वन की वैल्यू आ जाएगी वन, ऐसे लिख लो, पहले वैल्यू लिख लो वन, और यहाँ से आपका क्या आ जाएगा फोर, यहाँ से आपका आ जाएगा फाइव, करेक्ट। देखिए यहाँ से ये आपकी हो गई एन वन की वैल्यू, ये आपकी हो गई एन टू की वैल्यू, और ये आपकी हो गई एन थ्री की वैल्यू, करेक्ट। चलिए अब जब वैल्यू आपने निकाल ली, तब इसको जहाँ पे इसकी कंडीशन लिखी गई है भाई, वहाँ पे करते हैं इसको सॉल्व। चलिए तो देखिए यहाँ पे एन वन की वैल्यू हाँ निकली वन, करेक्ट, एन वन की वैल्यू निकली वन, एन टू की वैल्यू निकली आपकी फोर, एन टू की वैल्यू निकली फोर और एन थ्री की वैल्यू आपकी निकली फाइव, करेक्ट। चलिए बनाते हैं अपना क्यूब। हाँ चलिए आपने ये लिख ली, क्योंकि इस फॉर्मेट में आपको आंसर देना है। फिगर आपको बताइए यहीं पे बनाते हैं, क्योंकि यहीं पे बनाना सही है, लैंग्वेज यहीं पे लिखी हुई है, करेक्ट। चलिए तो देखिए बहुत ही स्पेशल, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। फिगर बनाने जा रहे हैं, आपको ढंग से देखना है। आप बनाइए एक पहले Cuboid, और बहुत ही स्पेशल चीज़ आपको इसमें देखने को मिलेगी। इस वाले घन क्यूब में, Cuboid कंसेप्ट में टाइप सेकंड चल रहा है, इसमें बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाजवाब आपको कंसेप्ट पढ़ना है, करेक्ट। चलिए वन फोर थ्री, चलो।
चलो बन गया। जिसमें आपको इसकी डायमेंशन क्या दी गई है, डायमेंशन इसमें आपको दी गई है पंद्रह, हाँ बारह और तीन। चलिए ये आपकी पंद्रह है, पंद्रह सेंटीमीटर, <clears throat> ये आपकी कितनी है थ्री सेंटीमीटर, और ये कितनी है आपकी ट्वेल्व सेंटीमीटर। आप पंद्रह इसको भी ले सकते हो, इसको भी ले सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है आपके पास, ठीक है। और इसको आपको छोटे छोटे पार्ट में, कितने छोटे छोटे पार्ट में काटना है आपको, इसको मेरे भाई आपको तीन तीन सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में कट करना है। हाँ तीन तीन सेंटीमीटर के छोटे। तो यहाँ से देखिए आपकी, यहाँ से आपका निकलेगा वन, नंबर ऑफ पार्ट कितने निकले वन कट करने के लिए। यहाँ से आपको कितना निकलेगा फाइव, फाइव, यहाँ से निकलेगा आपका फोर। ये बात समझ में आई? पर आप देखिए यहाँ पे, हाँ इस वाले में आइए तो कितने पार्ट कट, पार्ट कितने हैं फोर, सॉरी फाइव पार्ट है, देखिए फाइव। और नंबर ऑफ पार्ट से कट जब आप लगाएंगे, नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, कट कैसे लगाते हैं, नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, तो फाइव पार्ट बनाने के लिए कट आपको कितने लगाने पड़ेंगे फोर, लाइक दिस, कुछ ऐसे, हाँ फोर, वन टू थ्री और ये फोर, ऐसे कट लगाते हैं ना। चलिए ये अभी आपकी एक डायमेंशन की बात हो गई। हाँ चलिए इसके बाद अब देखिए यहाँ पे आपकी एन की वैल्यू कितनी निकली है वन, पार्ट आपको कितने निकले हैं वन, और देखिए नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, तो यहाँ पे आपको कट लगाना ही नहीं पड़ा। हाँ यहाँ पे आपको इस वाली साइड से कट आपको लगाना ही नहीं पड़ा। इसके बाद देखिए इस वाली साइड से आपको कट ही नहीं लगाना पड़ा। हाँ चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए पार्ट कितने निकलेगा फोर, नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, तो कितने कट लगाएंगे आप यहाँ पे तीन, हाँ वन टू और ये थ्री, करेक्ट। और ये कलर्ड Cuboid है, हाँ कलर्ड Cuboid करते हैं ना, कलर्ड Cuboid. चलिए चलो तो अभी आप देखिए इसमें सबसे पहले कॉर्नर क्यूब को किससे कलर किया जाए। हाँ कॉर्नर क्यूब को, अब बात आती है इसको कलर कलरिंग करने की। चलिए कॉर्नर क्यूब इसमें कौन कौन से आपके, हाँ कॉर्नर क्यूब किनारे वाले सतह आपके, देखो ये है, ये करेक्ट, ये आपका क्या है, these are corner cube, हाँ कोने वाले घन। इसके बाद मिडल घन कुछ बन रहे हैं ना, उनको आप अलग कलर से पेंट कीजिए। ये मिडल आपके कौन से हैं, बीच वाले, ये ये आपके कौन से, ये आपके ऐसे घन हैं जो कि मिडल क्यूब है। चलिए these are all middle cube, these are all middle cube. इसके बाद कुछ आपके देखिए सेंट्रल क्यूब है ना, बीच वाले केंद्रीय घन, वो आपके ये हैं, these are all central cube. अब भाई बात यहाँ पे एक कंक्लूजन ये निकल के आएगा, यहाँ पे आपको सेंट्रल क्यूब, मिडल क्यूब और कॉर्नर क्यूब की वैल्यू अलग अलग फॉर्मेट में मिलेगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही बढ़िया। चलिए देखते हैं। यहाँ पे जब मेरे भाई आप देखेंगे ये कि ब्लैक लेते हैं, ये आपके कितने हैं, आ, ये वाले आपके कौन से क्यूब हैं, तो ये आप बोलेंगे ये है आपके कॉर्नर क्यूब, ये आपके कॉर्नर क्यूब। तो देखिए यहाँ से आपको कुछ अलग ही फॉर्मेट में कुछ मिलेगा, हाँ अलग ही फॉर्मेट में कुछ मिलेगा। चलिए हम इसको करना चाह रहे हैं छोटा, इसी स्लाइड में यहीं पे आपको डाउट क्लियर करा देते हैं। हाँ चलो, नहीं होने वाला क्या, चलो इसको ही ऊपर लगा देते हैं, यहीं पे कराते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं। चलो है ना, चलो भाई इसको तो छोटा कर सकते हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए ये आपकी बात हो गई इसके बारे में। इसके बाद इसको आप थोड़ा इरेज कीजिए और एन वन की एन वन की वैल्यू ये सब यहाँ पे फिर से कन्वर्ट कर लीजिए आप। हाँ, एन वन की वैल्यू कितनी थी, एन टू की वैल्यू कितनी थी और एन थ्री की वैल्यू कितनी थी, कितनी थी वन, फोर और फाइव, जो कि आपने पहले ही फाइंड कर ली थी। हाँ चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पे कॉर्नर क्यूब आपकी वैल्यू देखना चेंज होगी। देखिए कॉर्नर क्यूब आपके कितने होंगे, कॉर्नर क्यूब्स की वैल्यू कितनी होगी। हाँ देखिए अभी तक आपने कॉर्नर क्यूब जितने देखे थे, ज़्यादा ज़्यादा मैक्सिमम सरफेस कितनी पेंट होती थी, तीन। पर आप यहाँ पे देखेंगे अभी तक आपने कॉर्नर क्यूब पढ़ा जो मैक्सिमम सरफेस तीन पेंटेड होती थी, पर आप देखिए यहाँ पे कुछ आपको स्पेशल है, यहाँ पे आपके तीन नहीं, देखो कितनी पेंटेड होंगी, वन टू थ्री तो आपको इमेज होना है, पर आपकी चौथी कौन सी है नीचे, फोर सतह नीचे है। तो यहाँ पे आपको और ही नया पढ़ने को मिला क्या कि यहाँ पे तो चार सरफेस सरफेस कॉमन होंगी। हाँ कॉमन मतलब पेंटेड, चार सरफेस पेंटेड होंगी। चलिए कुछ और भी नया पढ़ने को मिल गया। ये आपके कितने, चार सरफेस पेंटेड वाले हैं। हाँ तो अभी तक आपने मैक्सिमम मैक्सिमम सरफेस कितनी पेंटेड देखी थी, थ्री। पर अब आपका ये देखिए ऐसा केस मिला जहां पे आपको फोर सरफेस पेंटेड है। हाँ फोर सरफेस पेंटेड, और इन फोर सरफेस पेंटेड की वैल्यू यहाँ पे आपकी चेंज हो जाएगी। अभी तक आपने कॉर्नर क्यूब कितने देखे थे जिनकी ज़्यादा ज़्यादा तीन सतह रंगीन होती थी, और इनके कितने होते थे आपके कॉर्नर क्यूब? आठ, जो कि फिक्स होते थे, करेक्ट। पर आपको टाइप टू में यहाँ पे कुछ चेंज मिलेगा। अब देखिए कॉर्नर क्यूब की तीन नहीं चार सरफेस आपको पेंटेड हुई दिख रही हैं और इनकी वैल्यू कितनी हो जाएगी पता है? वन टू थ्री फोर, हाँ फोर हो जाएगी। वैल्यू कितनी होगी? फोर, जो कि आपका फिक्स है। हाँ फोर जो कि आपका भाई फिक्स है, करेक्ट ना। चलिए इसके बाद ये क्या होंगे आपके शीर्ष घन, हाँ शीर्ष घन होते हैं, हिंदी में लैंग्वेज लिखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद देखिए बात आती है मिडल क्यूब, हाँ ये तो आपके कॉर्नर क्यूब की बात हो गई। अब बात आती है मिडल क्यूब। अभी तक आपने मिडल क्यूब जो आपने देखा उनकी ज़्यादा से ज़्यादा कितनी सरफेस पेंटेड होती थी? टू सरफेस पेंटेड, करेक्ट। पर आप यहाँ पे देखिए मिडल क्यूब आपको कुछ अलग फॉर्मेट में ही मिलेंगे। यहाँ पे देखिए आपके मिडल क्यूब पता है दो नहीं, ये आपके तो मिडल क्यूब हैं, करेक्ट। ये आपके कितने मिडल क्यूब, चलिए पर यहाँ पे देखिए आपके एक दो और एक नीचे सरफेस है। यहाँ पे आपको ऐसे मिडल क्यूब देखने को मिले जिनकी दो नहीं तीन तीन सरफेस पेंटेड है। कितनी? तीन तीन सरफेस पेंटेड। चलिए ये भी आपका कुछ नया ही मिला। कितनी? तीन तीन सरफेस पेंटेड। एक आपकी दो तो आपको दिख रही है, एक नीचे अच्छा ये आपको दिख रही है एक साइड में और एक आपकी इसके नीचे, करेक्ट। तो यहाँ पे इसकी कितनी सरफेस पेंटेड होगी? हाँ मिडल क्यूब की यहाँ पे कितनी सरफेस पेंटेड होगी? थ्री। और ये होंगे कितने? चलिए वो भी बताते हैं। ये आपके होंगे थ्री, हाँ थ्री। कितने? थ्री, थ्री सरफेस पेंटेड। यहाँ पे देखिए आपके middle cube three surface painted हो गए और इसकी वैल्यू कितनी होगी? देखिए काउंट कीजिए, वन टू थ्री, इस वाले एज से थ्री, इस वाले से एज से टू, इससे इस वाली एज से थ्री, इस वाली एज से टू, हाँ three four five six seven eight nine ten, हाँ कितने हैं यहाँ पे? टेन। समझ पाए ना कितने यहाँ पे कितने निकले? टेन। इसके बाद, इसके बाद मेरे भाई आप यहाँ पे ये देखिए कि मिडल क्यूब कुछ आपके ऐसे क्यूब हैं जो कि सेंट्रल क्यूब, वो आपके कितने हैं? अभी तक आपने सेंट्रल क्यूब जितने भी देखे सारे वन सरफेस पेंटेड होते थे। कितने? सारे के सारे वन सरफेस पेंटेड होते थे। पर these are all central cube. यहाँ पे आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि सेंट्रल क्यूब की आपकी दो सरफेस पेंटेड है। हाँ कितनी? सेंट्रल क्यूब आपको यहाँ पे ऐसे फॉर्मेट में देखने को मिले जिनकी आपकी अभी तक तो वन सरफेस पेंटेड होती थी, पर आपको यहाँ पे कितनी टू सरफेस पेंटेड मिलेंगे। हाँ जिनकी वैल्यू कितनी है आपकी? छः आपके ऊपर है, छः आपके क्या होंगे नीचे। ऐसे करेंगे क्या? हाँ बताइए, ऐसे नहीं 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 भाई, सेंट्रल क्यूब आपके वही काउंट होंगे ना, जो ऊपर है वही नीचे। तो कितने हैं इनकी सरफेस कितनी पेंटेड ये बताइए। अभी तक आपने केवल और केवल एक सरफेस पेंटेड देखा था, पर आप भाई देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपके स्पेशल क्वेश्चन बन जाता है। तो देखिए एक सरफेस ऊपर आपको दिख रही पेंटेड और एक आपकी क्या होगी नीचे सरफेस पेंटेड, करेक्ट।
चलिए तो यहाँ पे सेंट्रल क्यूब की वैल्यू जो होती थी वन सरफेस पेंटेड होती थी, पर अब आपको कितनी टू सरफेस पेंटेड दिख रही है। तो देखिए यहाँ पे कितने हो जाएंगे आपके, कितने हैं सिक्स, हाँ कितने हैं six, one two three four five six, कितने हैं आपके सिक्स। बस यहाँ पे तीन ही प्रकार के आपके सेंट्रल क्यूब बनेंगे, आ सॉरी क्यूब बनेंगे। कौन कौन से? कॉर्नर क्यूब, मिडल क्यूब और सेंट्रल क्यूब। यहाँ पे आपके इनर सेंट्रल क्यूब नहीं बनेंगे, इनर सेंट्रल क्यूब जो आपके होंगे वो आपके जीरो होंगे, कोई भी बनेगा ही नहीं, करेक्ट। तो देखिए यहाँ से आपको ये तो अभी आपको मैंने बेसिक से हाँ चित्र हाँ ये फिगर बना के आपको समझाया चित्र के माध्यम से, पर आपको यहाँ पे ऐसे आंसर नहीं देना है, अब आपको बताया जा रहा है ट्रिक के माध्यम से, करेक्ट। क्या ट्रिक के माध्यम से? अभी तो आपने क्या देख लिया कि यहाँ पे किस फॉर्मेट में हो सकता है, तो ये बात आप याद रखना कि कॉर्नर क्यूब की वैल्यू यहाँ पे फिक्स होगी, जो कि कितने फोर सरफेस पेंटेड होंगे, और इनकी वैल्यू कितनी होगी फोर, वैल्यू कितनी होगी फोर। चलिए अकॉर्डिंग के हिसाब से अपना आंसर देते हैं। ये कब, अच्छा स्पेशल क्वेश्चन कब आपको समझ में आएगा, जहां कहीं भी आपकी एन की वैल्यू वन दिख जाए, हाँ एन की वैल्यू वन दिख जाए, ठीक है, तब आपको क्या तीनों में से एन की वैल्यू जहां से आप एक पार्ट का कट ही नहीं कर रहे तो स्पेशल क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। चलिए हाँ एन वन की वैल्यू वन, एन टू की वैल्यू फोर, एन थ्री की वैल्यू फाइव, तो यहाँ से टोटल आपके कितने निकले, टोटल जो है भाई मेरे, ऐसे देखो टोटल जो आपके निकले हैं, टोटल कितने निकले, N one into N two into N three, हाँ N one into N two into N three, तो कितने हो जाएंगे आपके बीस, करेक्ट। ये आपकी टोटल की संख्या निकल गई, कितनी है बीस, करेक्ट। इसके बाद पहली कंडीशन आपसे पूछी गई क्या है, क्या what is the number of total cubes made, कितने आपके ट्वेंटी, करेक्ट, कितने ट्वेंटी। इसके बाद दूसरी कंडीशन क्या है, how many cubes have four surface painted, तो देखिए चार सतह रंगे हुए घनों की संख्या कितनी होती थी, जो कि आपकी फिक्स है, कितनी है फोर, करेक्ट, जो कि आपकी कितनी है फोर। चलिए थर्ड देखिए, थर्ड आपका क्या है, how many cubes have two surface painted, दो सतह रंगे घनों की संख्या बताइए। कैसे बताएंगे, चलिए इसको बताने के लिए स्मार्ट अप्रोच आपको बता रहे हैं। चलिए एक बार फिर से आप देखते हैं। चलिए अभी आपने क्या देखा, फोर सरफेस पेंटेड, जो कि आपके कौन से होते थे, कॉर्नर क्यूब, इनकी वैल्यू कितनी होती थी आपकी फोर, करेक्ट। इसके बाद मिडल क्यूब, मिडल क्यूब कितने सरफेस पेंटेड होती थी आपकी, थ्री सरफेस पेंटेड। हाँ चलिए इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे वो बता रहे हैं। और सेंट्रल क्यूब, हाँ सेंट्रल क्यूब जो कि आपके टू सरफेस पेंटेड होते थे, कितने, टू सरफेस पेंटेड। अभी आपको ट्रिक के माध्यम से भाई एक ही बार में आपको बताने जा रहे हैं, है ना, अभी आपको एक ही बार में बताने जा रहे हैं। चलिए तो देखिए आप यहाँ से हमको तो देखना पड़ेगा क्योंकि आपको सही से दिखाना है तो। चलो, अभी आपने दो के आंसर दे दिए, बहुत ही बिंदास। इसमें आपका ट्वेंटी था, इसमें आपका फोर था। सेकंड की बात आती है ना, तो चलिए यहाँ से आपके तो फोर तो आपको फिक्स हो गए। हाँ, कॉर्नर क्यूब आपके फोर रहेंगे, जिनकी ज़्यादा ज़्यादा आपकी अब फोर सतह रंगी होंगी। अभी तक आपने थ्री देखे थे, अब आपको ऐसे क्यूब मिल रहे हैं जो कि फोर सतह रंगी। अब देखिए बात आती है कि शॉर्ट में कैसे निकाले। हाँ, एक बार में मिडल क्यूब और सेंट्रल क्यूब की वैल्यू। तो देखिए सबसे पहले आपने कॉर्नर क्यूब तो निकाल दिया, इसके बाद आपको क्या करना है भाई, इसके बाद आपको ये करना है कि सेंट्रल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालेंगे। एन वन की वैल्यू को छोड़ दो, जिसकी वैल्यू वन है उसको आप छोड़ दो, और बा, बाकी जो एन वन, एन टू और एन थ्री बचा है, क्या एन टू और एन थ्री, इनमें से दो दो कम करके घटा दो। हाँ, इनमें से दो दो करके आप घटा दो, दो दो कम करके घटा दो, करेक्ट। तो चलिए, तो आपकी किसकी निकल आएगी, सेंट्रल क्यूब की वैल्यू। तो देखिए यहाँ से इसकी देखो टोटल की वैल्यू आपको कितनी निकली, टोटल फिर से लिख लो, टोटल जो आपके निकले, टोटल आपके कितने निकले, टोटल जो आपके निकले कितने, ट्वेंटी, करेक्ट। जो कि इनका सम ही तो पूरा होगा, इन तीनों का सम कितना है, ट्वेंटी, करेक्ट। इसके बाद देखो ये तो आपके फोर निकल रहा है, तो इसकी सेंट्रल क्यूब की वैल्यू कितनी निकाला गई, एन वन एन टू की वैल्यू कितनी है, फोर, फोर में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा आपका, फोर में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा आपका, two N two. N three की वैल्यू कितनी है, फाइव, फाइव में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा आपका, थ्री, तो ये कितने हो जाएगा आपके, सिक्स, करेक्ट। तो देखिए फोर सरफेस पेंटेड के ये आपकी कितनी वैल्यू निकली थी आपकी कॉर्नर क्यूब की, फोर, करेक्ट। देखिए टोटल आपके कितने थे, टोटल थे आपके ट्वेंटी, कॉर्नर क्यूब आपके निकले फोर, मिडल क्यूब आपके निकल गए, सॉरी सेंट्रल क्यूब आपके निकल गए सिक्स, ठीक है। तो कॉर्नर और सेंट्रल क्यूब की वैल्यू को ऐड करके टोटल में से घटा दो, तो आपका एक ही बार में मिडल क्यूब की वैल्यू निकल नहीं निकाला है, कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी टोटल में से। हाँ, इसको फार्मूला हो जाएगा टोटल से, टोटल से किसको घटा दो, कॉर्नर और इनको, हाँ सेंट्रल को ऐड करके टोटल में से इन दोनों की वैल्यू को ऐड करके घटा दो, कितना है आपका, टेन, करेक्ट। चलिए टोटल में से घटाओगे तो कितना आ जाएगा आपका ये, ये तो आपका कितना टोटल है, ट्वेंटी, ट्वेंटी में से टेन गया आपका आ जाएगा टेन। समझ में आया डायरेक्ट वैल्यू निकालने के लिए फॉर्मूला। हाँ फॉर्मूला आपका नया बन गया, कंसेप्ट भी आपका नया है यहाँ पे। तो चलिए दो सतह रंगे हुए घनों की संख्या बताइए कितनी हो जाएगी, टू सरफेस पेंटेड के लिए कितनी है आपकी, सिक्स, ए नंबर जो कि आपको करेक्ट है। How many cubes have three surface painted, how many cubes have three surface painted, three surface painted का ये क्या हो जाएगा आपका टेन, हाँ ऑप्शन नंबर ए। बाकी आप ऐसे देख रहे हैं ना, इसमें वन सरफेस पेंटेड नहीं बन रहे हैं, करेक्ट। सेंट्रल ऐसे तो सेंट्रल थे आपके टू सरफेस पेंटेड बन रहे थे, पर ऐसा कोई घन दिखा आपको पीछे देखिए, ऐसा आपको कोई भी मेरे भाई घन नहीं दिखा जिसकी केवल और केवल वन सरफेस पेंटेड हो, करेक्ट। चलिए तो उनकी सारी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो, और बाकी आपका ये भी क्या हो जाएगा, रंगीन घनों की संख्या भी आपकी हो जाएगी ज़ीरो। समझ में आया ना? इसी बेस में करते हैं रफ्तार में आगे क्वेश्चन, क्लैरिटी और आपको आएगी। चलिए इसको देखो स्पीड में करेंगे। क्या है आपको दिया गया है, अब आपको समझ में आ जाएगा। चलिए एक two into ten into twelve centimetre के घनाभ को दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब निम्नलिखित में से उसके आंसर देने। देखिए यहाँ पे आपके देखो एन वन की वैल्यू कितनी है, देखो ऐसे टू इंटू, हाँ two into ten into twelve centimetre के बड़े घनाभ को दो दो सेंटीमीटर के दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे घन में काटा जाता है। कितने? दो दो सेंटीमीटर के। देखिए एन वन की वैल्यू क्या निकली यहाँ पे आपकी वन, करेक्ट। एन टू की वैल्यू कितनी निकली है आपकी यहाँ पे, देखो एन वन की वैल्यू निकली यहाँ पे वन और हाँ एन टू की वैल्यू निकली यहाँ पे आपकी फाइव और एन थ्री की वैल्यू निकली आपकी यहाँ पे कितनी सिक्स। हाँ ये जब आप कट करेंगे, कट करने के बाद समझ गए ना, बहुत ही बेहतरीन। तो कर दिए आप बॉक्स में बंद। समझ में आया ना भाई मेरे? चलिए अब इसकी N one N two N three की वैल्यू जब निकाल ली, और ये स्पेशल क्वेश्चन कैसे पता चलेगा, जब कभी भी आपकी एन की वैल्यू, किसी भी एन की वैल्यू एक वन आ जाए, करेक्ट, किसी भी एन की वैल्यू एक वन आ जाए। समझ में आया ना, बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब। चलिए N one N two N three की वैल्यू यहाँ पे फिर से लिखते हैं, कितनी है, एन वन की वैल्यू आपकी निकली वन, हाँ वन फाइव, वन फाइव और सिक्स, ये आपका क्या है एन वन, ये आपका है एन टू और ये है आपका एन थ्री। बात समझ में आए, बहुत ही बेहतरीन। चलिए कुल घनों, हाँ कुल कितने छोटे छोटे घन बनेंगे, मतलब टोटल, हाँ मतलब टोटल, और टोटल आपका कैसे, हाँ टोटल कैसे काउंट करेंगे, टोटल जो आपका है मेरे भाई, टोटल जो है इनका ही मल्टीप्लिकेशन, हाँ इसका जब करेंगे क्या आ जाएगा आपका थर्टी, हाँ कितना आ जाएगी वैल्यू आपकी थर्टी। चलिए तो पहले का आपको आंसर मिल ही गया, कितना है तीस, ऑप्शन नंबर बी आपका जो कि करेक्ट है। इसके बाद इनकी वैल्यू देखो डायरेक्ट कैसे निकालते हैं, how many cubes have four surface painted, हाँ फोर सरफेस कितने होंगे। सेकंड है आपकी, देखिए ये वाली पड़ी, इसके बाद ये वाली देखिए, how many cubes have three surface painted, ये कितने होंगे, हाँ चलिए इसके बाद इसमें क्या बोला गया, how many cubes have two surface painted, two surface painted कितने मिलेंगे आपको।
ये आपसे पूछ रहा है। चलिए तो देखिए फोर सरफेस पेंटेड आपके कितने होते थे जो कि फिक्स होते थे कॉर्नर क्यूब, इसकी वैल्यू कितनी होती थी आपकी फोर। इसके बाद आप ये मिडल क्यूब को भूल जाइए, सबसे पहले आप इसको निकालिए सेंट्रल क्यूब को, करेक्ट। इसकी वैल्यू निकालने के बाद आप डायरेक्ट आइए सेंट्रल क्यूब, और सेंट्रल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालते हैं डायरेक्ट, एन वन की वैल्यू भूल जाइए, बाकी जो आपके बचे उनमें से दो दो कम करके घटा दो, दो दो कम करके घटा दो, करेक्ट, दो दो कम करके घटा दो, N two minus two, N three minus two, correct. बात समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए समझ पा रहे हैं ना, चलिए दोनों से दो दो कम करके घटा दो। चलो तो देखिए टोटल आपके कितने थे, ट्वेंटी थर्टी, टोटल तो आपके थर्टी थे। फोर कॉर्नर क्यूब की वैल्यू कितनी निकली आपकी फोर, और इसमें दो दो कम करके घटा दो, एन टू की वैल्यू कितनी है फाइव, फाइव में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा आपका थ्री, करेक्ट। इसके बाद इन टू एन थ्री की वैल्यू कितनी है सिक्स, सिक्स में से टू लेस करेंगे आपका कितना आ जाएगा फोर, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी ट्वेल्व, करेक्ट। टोटल कितने थे आपके तीस, करेक्ट, टोटल तीस थे। पहले की तो आपने निकाली कितनी आई थर्टी, उसके बाद इसकी वैल्यू कितनी आ गई फोर, और तीन सतह रंगे हुए घनों की संख्या की वैल्यू अभी आप फाइंड कर पाएंगे कैसे, अभी आपको बता रहे हैं। टू सरफेस पेंटेड के लिए कितने आ गए आपके ट्वेल्व, करेक्ट। इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे आप, टोटल में से दोनों को ऐड करके घटा दो, टोटल आपके कितने हैं, टोटल है मेरे भाई तीस, और इसको जब ऐड करेंगे कितना हो जाएगा बारह और चार, कितना हो जाएगा आपका सोलह, करेक्ट, कितना हो जाएगा आपका सोलह। तो यहाँ से आपकी थ्री सरफेस पेंटेड की वैल्यू की फार्मूला वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखिए इसको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका सोलह, और सोलह आप जब पंद्रह तीस में से सोलह घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका चौदह, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी चौदह। जब आप इसको डेफिनेटली तीनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका तीस, चौदह बारह फोर को जब आप ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आपका तीस, जो कि आपका सही है ना मेरे भाई। चलिए टोटल आपका तीस निकल रहा है। इस अकॉर्डिंग देखो, इसी अकॉर्डिंग से आपको फॉर्मूला मतलब इसको इस कंसेप्ट को सॉल्व करना है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री सरफेस पेंटेड की आगे कितनी है आपकी फोर्टीन। इस अंदाज में आपको आंसर देना है। चलते हैं और करते हैं क्वेश्चन। ये आपका एक और क्वेश्चन है सिक्स नंबर, देखिए दिया गया आपको एक two into six into ten centimetre के रंगे घनाभ को दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चलिए देखिए दिया गया आपको टू into six into ten centimetre के बड़े घनाभ को दो दो सेंटीमीटर के, दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है। कितने? टू टू सेंटीमीटर के। तो यहाँ पे देखिए एन वन की वैल्यू निकाल आई आपकी वन, करेक्ट? एन वन की वैल्यू निकाल आई वन और एन टू की वैल्यू निकलेगी यहाँ से आपकी कितनी? थ्री थ्री और एन थ्री की वैल्यू निकलेगी आपके यहाँ से फाइव, करेक्ट? इसके बाद देखते हैं इसकी स्टेटमेंट क्या दी दी गई है। हाँ तो सबसे पहले तो इसको करिए आप छोटा। हाँ चलिए करते हैं सॉल्व। कितनी कितने वन वैल्यू कितनी निकली है? वन थ्री फाइव। हाँ one three five, one three और फाइव। ये आपका एन वन, ये आपका एन टू, ये आपका एन थ्री, करेक्ट? चलिए इसके बाद आपको कंडीशन क्या दी गई है, तो देखिए टोटल यहाँ से तो आप फाइंड कर सकते हैं ना टोटल। तो टोटल आपका कितना है? टोटल टोटल कितना है? इन्हीं का मल्टीप्लाई, हाँ कितना हो जाएगा? पंद्रह। टोटल आपके कितने हैं? पंद्रह। बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद आपसे पूछा क्या गया है? टोटल देखिए पहला ही आपका क्या दिया गया है? टोटल क्यूब्स, हाँ कितने आपके? फिफ्टीन। सेकंड आपको क्या है? हाउ मैनी क्यूब्स है फोर सरफेस पेंटेड, और जो कि आपको पता है फोर सरफेस पेंटेड था, कॉर्नर क्यूब होते थे, इनकी वैल्यू आपकी फिक्स होती थी थ्री, हाँ थ्री नहीं फोर होते थे, तो ये आ गए आपको four. How many cubes have three surface painted, हाँ तो वो आप कितने होंगे? Three surface painted. और क्या पूछा गया है? How many cubes have two surface painted, जो कि आपके क्या सेंट्रल क्यूब होते थे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले बहुत ही हाँ धीमी गति से आपको इसकी वैल्यू दे देनी है। किसकी? कॉर्नर क्यूब की कितनी होती है? फोर, जो कि आपके फिक्स होते हैं जब कभी भी आपकी एन की वैल्यू वन हो, हाँ किसी भी सिंगल एक की एन की वैल्यू वन हो, वो आपकी एन की वैल्यू जरूरी नहीं एन वन की होनी चाहिए वन, एन टू की भी हो सकती है वन और एन थ्री की भी वन हो सकती है। इससे आप कंफ्यूजन मत होना, हाँ कंफ्यूज क्रिएट नहीं होनी चाहिए। थ्री सरफेस पेंटेड, इसको आप भूल जाइए। सबसे पहले आप मिडल क्यूब को सॉल्व कीजिए। हाँ मिडल क्यूब की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले आप सेंट्रल क्यूब की वैल्यू को सॉल्व कीजिए। इसको आप करिए अभी ब्रेक में, हाँ ब्रेक में। इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं? एन वन की वैल्यू को भूल जाइए, उसके बाद बचे हुए दोनों में से दो दो कम करके घटा दो, N two minus two.
N three minus two. तो देखिए ये कितना निकला है, एन टू है आपका कितना, थ्री, थ्री में से वन गया, टू गया, लेस गया, तो कितना हो जाएगा वन इंटू एन थ्री की वैल्यू कितनी है आपकी फाइव, फाइव में से टू गया कितना बचेगा आपका थ्री, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी थ्री। टू सरफेस जो कि आपके सेंट्रल की होते थे, किस कितनी वैल्यू आ गई आपकी थ्री, ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका करेक्ट है। तो देखिए मिडल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालेंगे, मिडल क्यूब की वैल्यू निकालने के लिए कॉर्नर क्यूब की वैल्यू को ऐड कीजिए और सेंट्रल क्यूब की वैल्यू को ऐड कीजिए, टोटल में से टोटल में से इसको घटा दो, इन दोनों की वैल्यू ऐड कीजिए, कितना हो जाएगा तीन सात चार, कितना हो जाएगा सात, और टोटल आपका कितना है पंद्रह, पंद्रह में से जब आप सात घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका, कितना आ जाएगा भाई एट, हाँ एट, वही तो हम भी कह रहे हैं एट। चलिए ऑप्शन नंबर सी जो आपके करेक्ट है। इसमें कंफ्यूजन होती है कैसे निकाले वैल्यू, तो क्या करना है, सबसे पहले तो आपको कॉर्नर क्यूब की वैल्यू निकाल लेना है। सेंट्रल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालेंगे, एन वन की वैल्यू छोड़ के बाकी दोनों में से दो दो कम करके घटा दो, तो एन टू की वैल्यू कितनी है थ्री, थ्री में से टू लेस किया आया आपका वन इंटू एन थ्री की वैल्यू आपकी फाइव, फाइव में से टू लेस किया आया आपका कितना थ्री आया। इसके बाद इसका एन टू कराया तो कितना आया थ्री, करेक्ट। उसके बाद मिडल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालेंगे, टोटल में से इन दोनों की वैल्यू को ऐड कर दो, कितना हो जाएगा थ्री और फोर सेवन, टोटल आपका कितना है पंद्रह, पंद्रह में से सात माइनस करें कितना आ जाएगा आपका एट, जो कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर है आपका सी। चलिए एक क्वेश्चन और आपका है सेवन नंबर, देखते हैं ये क्या कह रहा है। <clears throat> एक थ्री इंटू ट्वेल्व, हाँ तीन बारह इंटू पंद्रह सेंटीमीटर के रंगे हुए घनाभ को तीन सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब सबसे पहले यहाँ से <clears throat> एन वन एन टू और एन थ्री की वैल्यू आप फाइंड कीजिए, <clears throat> एन वन एन टू और एन थ्री की वैल्यू। चलिए क्या है आपका थ्री और ट्वेल्व और फिफ्टीन, इसको कितने छोटे छोटे पार्ट में कट किया गया, तीन तीन सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में इसको किया गया है कट, तीन तीन सेंटीमीटर छोटे छोटे पार्ट में कट किया है। तो एन वन की वैल्यू क्या आ गई आपकी वन, करेक्ट। एन टू की वैल्यू क्या आ गई आपकी सिक्स, एन थ्री की वैल्यू आ गई आपकी कितनी, हाँ फोर, करेक्ट। बात समझ पाए ना? चलिए समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। गलत तो नहीं लिख दिया, गलत ही तो लिखा है। इसकी देखो थ्री थ्री पार्ट में आपको करना है कट, हाँ तो कितनी आ जाएगी इसकी वैल्यू फोर, और ये कितनी आ जाएगी आपकी फाइव, समझ पाए ना? चलिए तो देखिए <clears throat> एन वन की वैल्यू कितनी आ गई आपकी वन, एन टू की वैल्यू कितनी आ गई आपकी फोर और एन थ्री की वैल्यू कितनी आ गई फाइव। अब इसी वैल्यू को आगे लिखते हैं और देखते हैं आपकी कंडीशन क्या क्या दी गई है। चलिए चलो कितनी कितनी वैल्यू निकली है देख देते हैं। One four five, one four five, one four five, ये आपका एन वन, ये आपका एन टू और ये आपका एन थ्री की वैल्यू, करेक्ट। चलिए हाँ, टोटल आप यहाँ से निकाल सकते हैं ना, टोटल आप टोटल कैसे निकालेंगे, इनका सबका मल्टीप्लाई होता है। टोटल, टोटल कितना हो जाएगा ट्वेंटी, करेक्ट, जो कि आपका ट्वेंटी टोटल की वैल्यू निकली। इसके बाद देखिए कुल कितने छोटे छोटे घन बनेंगे, हाँ तो आपके कितने निकाला है टोटल, आपके कितने निकले टोटल जो मेरे भाई कितने निकले आपने ट्वेंटी, ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका करेक्ट है। इसके बाद फोर सरफेस पेंटेड आप जानते ही हैं, हाँ कॉर्नर की होते हैं, इसकी वैल्यू फिक्स होती है कितनी फोर, तो देखिए फोर सरफेस पेंटेड, हाँ कॉर्नर क्यूब की वैल्यू आप जानते हैं फोर होती है। इसके बाद सेकंड पूछा गया आपका थ्री सरफेस पेंटेड जो कि आपके मिडल क्यूब होते थे। फिर नीचे दो सतह रंगे घनों की संख्या, हाँ ये आपके क्या है, दो सतह वाले कौन से होते थे, कॉर्नर क्यूब, है ना। चलिए तो देखिए यहाँ से फोर सरफेस पेंटेड जो कि आपके कॉर्नर क्यूब होते थे, वैल्यू फोर फिक्स होती थी, option number B. Middle cube की वैल्यू आप होल्ड रखिए, सबसे पहले आप निकालिए सेंट्रल क्यूब की वैल्यू, करेक्ट। सेंट्रल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालेंगे, एन वन की वैल्यू को छोड़ जाइए, जिसकी वैल्यू एन वन है उसको छोड़िए, बाकी दोनों में से एक एक कम करके घटा दो, N N two minus two, N two minus two into N three minus two, correct. तो आपकी वैल्यू निकल आएगी यहाँ से। चलिए यहाँ से तो आप जानते हैं टोटल में से घटाना पड़ेगा इनकी दोनों की वैल्यू ऐड करके, करेक्ट। अभी निकालते हैं वैल्यू क्या निकलेगी, ये तो आपकी फोर ही निकली। एन टू की वैल्यू क्या है मेरे भाई फोर, फोर में से टू लेस करेंगे आपका आ जाएगा टू इंटू एन थ्री की वैल्यू क्या है फाइव, फाइव में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा आपका थ्री, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी सिक्स, करेक्ट। और देखिए छः चार हो गए दस, टोटल आपके कितने हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी में से टेन लेस करेंगे आपका आ जाएगा टेन, करेक्ट, जो कि टोटल आपके कितना बन रहा है ट्वेंटी, जो कि करेक्ट है। तो टू सरफेस पेंटेड का लिए कितने हो जाएंगे आपके सिक्स, ऑप्शन नंबर सी। और मिडल क्यूब जो कि थ्री सरफेस पेंटेड होते थे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके टेन, ऑप्शन नंबर ए जो कि करेक्ट है। चलिए और आगे देखिए कंडीशन दी गई है फाइव नंबर। आप जानते हैं ना जब किसी भी हाँ एन की वैल्यू वन हो जाए, हाँ जहाँ से आप एक भी कट नहीं लगा रहे हैं तो आपका बन जाता है स्पेशल क्वेश्चन। और इस स्पेशल क्वेश्चन में आपके तीन टाइप के क्यूब बनते हैं। कॉर्नर क्यूब जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा आपकी अब आपकी फोर सरफेस पेंटेड मिलेगी कॉर्नर क्यूब की, सेकंड आपको मिडल क्यूब जहाँ पे आपको थ्री सरफेस पेंटेड मिलेंगे, थर्ड आपका कौन सा सेंट्रल क्यूब जहाँ पे आपको यहाँ पे टू सरफेस पेंटेड मिलेगी। केवल तीन ही प्रकार के तो बनते थे क्यूब और बाकी आपके कोई बन नहीं रहे हैं, तो बाकी की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाँ जीरो।
बाकी आप सभी कुछ नहीं करना, सभी की वैल्यू आंख बंद करके दे देना है क्या, जीरो। अब वन सरफेस पेंटेड की वैल्यू कोई बनता ही नहीं था तो जीरो, कलरलेस कोई बनता ही नहीं तो जीरो, करेक्ट। इसके बाद आपका टाइप थ्री शुरू होगा जो कि पढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, और टाइप थ्री से आपको ए, दो क्वेश्चन करवाएंगे मल्टी, हाँ मल्टी कलर होंगे, और इसी में आपको upsc का पूछा गया 2023 का क्वेश्चन भी करवाएंगे, बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन है, तो वो करवाएंगे आपको नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि वो थोड़ा टफ हो जाता है और अभी इस क्लास में बताना मेरे लिए हमें लग रहा है सही नहीं है, क्योंकि आप ये जितना पढ़ा है फिर वो आप बैकअप <laughs> भूल जाएंगे। चलिए तो ऐसा नहीं। इसके बाद एक क्लास और आपकी होगी क्यूब और Cuboid की, जो सबसे हार्ड क्वेश्चन होगा, हाँ क्यूब का मल्टी कलर क्वेश्चन होगा और आपके upsc csat में पूछा गया, ठीक है ना। चलिए तो वो कराते हैं नेक्स्ट क्लास में, वो आपकी <clears throat> thirty minute की क्लास होगी, उसमें आपका कवर हो जाएगा। चलिए बाकी इसकी वैल्यू कैसे डायरेक्ट निकालते हैं। अब आपने कौन सा यहाँ पे टाइप टू पढ़ा, टाइप टू में आपको कुछ नहीं, हाँ कुछ नहीं, बस स्पेशल आपको कुछ कंसेप्ट पढ़ने थे टाइप टू में। चलिए बहुत ही स्माइल के साथ हमने पढ़ा, कवर किया और हाँ बहुत ही स्माइल करते हुए सॉल्व भी किए। सबसे पहले देखो यहाँ पे कितने, अब आपको कॉर्नर क्यूब कुछ ऐसे देखने को मिल रहे हैं जिनकी तीन नहीं फोर सरफेस पेंटेड है, और ये होंगे कितने, पहले तो एट होते थे पर अब यहाँ पे आपको दिख रहे हैं फोर, करेक्ट, जो कि वैल्यू कितनी फिक्स होगी फोर, राइट। इसीलिए आपको इसमें मैंने ऐसे करके कर दिया क्योंकि इसकी वैल्यू फिक्स होगी। कॉर्नर क्यूब की ज़्यादा ज़्यादा सतह कितनी पेंट होगी फोर, जिनकी वैल्यू आपकी फोर फिक्स होगी। इसके बाद तीन टाइप के क्यूब बनेंगे, पहला कॉर्नर, दूसरा आपका मिडल क्यूब। अभी तक आपने मिडल क्यूब की देखा था टू सरफेस पेंटेड, पर आपने ये देखा अब तो भाई यहाँ पे थ्री सरफेस पेंटेड मिल रही है। चलिए जो कि हाँ कैसे निकालते हैं, अभी तो आपने ये सिनेरियो बना के समझाया था, बाकी आपको बताया ना मैंने शॉर्ट ट्रिक। चलिए ये कैसे निकालते हैं, टोटल निकाल लीजिए, इसके बाद कॉर्नर क्यूब आपके फोर फिक्स होते हैं, इसके बाद आप मिडल को भूलिए, सबसे पहले आप सेंट्रल क्यूब की वैल्यू को निकालिए। हाँ सेंट्रल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जिनमें आ, इनकी एन में से जिसकी भी वैल्यू वन है, राइट, जरूरी नहीं एन वन की वैल्यू वन आपको मिले, एन टू की वैल्यू भी वन मिल सकती है और एन थ्री की वैल्यू भी वन मिल सकती है। तो जिसकी वैल्यू वन है उसको आप भूल जाइए, इसमें आपके एन वन की वैल्यू वन है तो हम इसको भूल गए, ऐसे छिपा दिया, हाइड कर दिया, हाईलाइटर लगा दिया, ठीक है। बाकी जो बचे उनमें से दो दो कम करके घटा दो, करेक्ट, जो कि आपके सिक्स निकल आया। और फिर देखिए मिडल क्यूब की वैल्यू कैसे निकालते हैं, टोटल में से इन दोनों को ऐड करके घटा दो, आ जाएगी आपकी मिडल क्यूब की वैल्यू। ऐसे ही बिंदास तरीके से हमने दो चार पांच क्वेश्चन सॉल्व किए, बहुत ही प्यारे लफ्ज़ों में हमने पढ़ा? चलो, और प्यार भरी नज़रों से देखेंगे नेक्स्ट क्लास में टाइप नंबर थर्ड, जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जैसे क्यूब में करवाया था ना स्पेशल क्वेश्चन UPSC का, ऐसे ही आपका Cuboid में भी आपका 2023 में पूछा गया, मल्टी कलर से, मल्टी Cuboid से पूछा गया। वो तो किया था क्यूब से रिलेटेड, और ये आपका मल्टी कलर Cuboid से होगा, जो कि बहुत ही बेहतरीन लाजवाब कंसेप्ट होगा टाइप नंबर थर्ड। इसके बाद अपनी ये एक सिंगल क्लास और बची है, ये आपका एंड हो जाएगा और ख़त्म हो जाएगा Cuboid का, करेक्ट। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बैकअप प्रैक्टिस रिवीजन करना न मत भूलिएगा। हाँ, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको ये सब क्लास पीएनजी सब पीडीएफ के फॉर्म में फ्री में प्रोवाइड कर दी जाएगी, और भी कई हाँ नई नई चीज़ें उसमें मिलेंगी आपको। बाकी इसी रफ्तार से अपना चलता रहेगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना दोस्तों ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर लिस्ट में वीडियो को जरूर ऐड करिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Love you all, take care, bye bye, जय हिंद।